सुप्रभात students, welcome back to my channel Gyan की गंगा। आज हम लोग पढ़ेंगे कक्षा सात से रुचिरा भाग दो, चैप्टर नंबर एट, त्रिवर्ण राष्ट्रध्वज। हम लोगों ने फर्स्ट वीडियो में देखा था कि हमारा जो राष्ट्रध्वज है उसके कौन-कौन से कलर हैं और उसकी अन्य क्या खासियत है। आइए आज का चैप्टर देखते हैं। डेविड नेक्स्ट स्टूडेंट कहता है, आम कथम न, आम यानी हाँ, कथम नहीं जानते हैं, क्या आप नहीं जानते हैं। ध्वजस्य उपरि स्थित केसरवर्णः त्यागस्य उत्साहस्य च सूचक। जो ध्वज है उसके ऊपरी यानी ऊपर में स्थित केसर वर्ण जो केसरिया रंग है वह त्याग और उत्साह का प्रतीक होता है। मध्य स्थित, मध्य में यानी बीच में स्थित श्वेत वर्ण जो सफ़ेद रंग है, सात्विकता या सूचिता या च द्योतक, वह सात्विकता का यानी सादगी का द्योतक होता है या उसका प्रतीक होता है। अध स्थित, नीचे स्थित, अध यानी नीचे, नीचे स्थित हरित वर्ण जो हरा रंग है वह वसुंधरा या सुषमा या उर्वरताश्च द्योतक। नीचे स्थित हरा रंग धरती की सुंदरता, सुषमा और उर्वरा शक्ति का द्योतक होता है यानी उसकी उपजाऊ शक्ति का द्योतक होता है। तेजिंदर नेक्स्ट बच्चा कहता है, सूचे सूची ध्वजस्य मध्ये एकम नीलवर्ण चक्र वर्तते। ध्वज के मध्य में नील वर्ण नीले रंग का एक चक्र भी होता है, ऐसा वह पूछ रहा है, क्वेश्चन कर रहा है। सूची कहती है आम आम, हाँ हाँ, इदम अशोक चक्रम कथ्यते, हाँ उसे हम लोग अशोक चक्र कहते हैं। एतत् प्रगते न्यायस्य च प्रवर्तकम, यह प्रगति और न्याय का प्रतीक होता है। सारनाथे अशोक स्तंभ अस्ति। वाराणसी में स्थित सारनाथ नामक स्थान पे यह अशोक स्तंभ है। तस्मात् एव एतत् गृहीतम, इसको वहाँ से ही गृहीतम यानी लिया गया है। ये जो चक्र है उसको वहाँ से ही लिया गया है। प्रणवः अस्मिन् चक्रे चतुर्विंशति अरा सन्ति। इस चक्र में चौबीस अरा यानी तिलियाँ हैं। इस चक्र में चौबीस तिलियाँ हैं। ऐसा कौन कह रहा है? उसका फ्रेंड कह रहा है प्रणव कि इसमें चौ नेक्स्ट, मेरी नाम की लड़की कहती है, भारतस्य संविधान सभायां 22 जुलाई 1947 तमे वर्षे समग्रतया अस्य ध्वजस्य स्वीकरणं जातम्। मेरी कहती है कि भारत के संविधान में 22 जुलाई 1947 में इस ध्वज को स्वीकार किया गया था। हर एक देश के अलग अलग ध्वज होते हैं तो हमारे भारत देश में 22 जुलाई 1947 को इस ध्वज को स्वीकार किया गया था, एक्सेप्ट किया गया था। तेजिंदर तेजिंदर नाम का बच्चा कहता है, अस्माकं त्रिवर्ण ध्वज स्वाधीनतया राष्ट्रगौरवस्य च प्रतीक। हमारा जो यह तिरंगा झंडा है, वह स्वाधीनता और राष्ट्र के गौरव का भी प्रतीक है। अतएव इसलिए स्वतंत्रता दिवसे गणतंत्र दिवसे च अस्य ध्वजस्य उत्तोलनं समारोहपूर्वकं भवति। इसलिए हम लोग क्या करते हैं कि स्वतंत्रता दिवस और गणतंत्र दिवस 26 जनवरी एंड 15 अगस्त को इस ध्वज को बहुत ही हर्षोल्लास के साथ फहराते हैं। जयतु त्रिवर्ण ध्वज, जयतु भारतम। जय हो ऐसे तिरंगे झंडे को और जय हो हमारी भारत भूमि को या हमारे भारत देश को। जय हिंद, जय भारत। धन्यवाद।